हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही आसान सी लहसुन की चटनी की recipe, जिसे आप फटाफट तीन से चार मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। खाने के साथ अगर ये चटनी होगी तो खाने का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए देरी ना करते हुए recipe शुरू करते हैं। recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। लहसुन की चटनी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक मिक्सर जार में ये कुछ लहसुन की कलियाँ हैं, लगभग 20 से 25 लहसुन की कलियाँ हैं। एक इतने बड़े साइज़ की एक लहसुन की गांठ ली थी जिसे हमने छील कर लिया हुआ है, इसे डाल देंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया के बीज, इससे इस चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। ये देखिए, साथ ही हमने ली हुई है चार से पाँच तीखी वाली लाल मिर्च है। ये जो मिर्च है वो बहुत तीखी होती है, तो मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। तो मिर्च को भी हम इसमें डाल देंगे और ढक्कन बंद करके हम इसे बिना पानी के ही ग्राइंड करना है। तो बस इस तरह से हल्का सा दरदरा ही ग्राइंड करेंगे, बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का दरदरा ही रखेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हमने अच्छे से पीस के तैयार कर लिया हुआ है। तो अब हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी चटनी बना सकते हैं और बना करके फ्रिज में एक हफ्ते तक स्टोर भी कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसे एक कटोरी में निकाल लिया हुआ है। इसे हम एक साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया हुआ है, इसमें हम दो बड़े चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये तीखी नहीं होती है, बट चटनी का कलर अच्छा आता है। इसमें हम डालेंगे गर्म पानी, तो लगभग चार से पाँच बड़े चम्मच के जितना इसमें पानी डालना है। हमें इसका पेस्ट तैयार करना है। ये देखिए, इस तरह से हमें इसका पेस्ट तैयार करना है। अभी ये बहुत ज़्यादा थिक है तो हम इसमें थोड़ा पानी डाल करके और पतला करेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और डाला हुआ है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे छोड़ देंगे। तो आठ से दस मिनट के लिए अच्छे से छोड़ दीजिए, ताकि क्या होगा कि इसका जो कलर है वो बहुत अच्छा आएगा और मिर्ची हल्की सी फूल जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मिर्ची का पेस्ट बिल्कुल तैयार है। इसे मैंने छोड़ दिया हुआ था लगभग दस मिनट के लिए। और कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, जब ये रखा रहता है तो थोड़ा सा थिक हो जाता है। अभी कढ़ाई में हमने लगभग दो से तीन बड़े चम्मच के जितना तेल लिया हुआ है। तेल गर्म हो जाएगा, एक चम्मच जीरा और दो चुटकी के जितनी हींग डालेंगे। जैसे ही जीरा अच्छे से चटक जाएगा, ये जो हमने लहसुन और मिर्च को पीस के तैयार किया हुआ है वो डाल देंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखना है ताकि लहसुन हमारा जले नहीं और बहुत अच्छे से भुने। तो हमें लहसुन को अच्छे से भूनना है, अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक इसे भून लेंगे।
वैसे इस चटनी में तेल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, मैंने यहाँ पर कम लिया हुआ है क्योंकि मैं इसे नॉनस्टिक में इस तरह से भून रही हूँ तो ये ईजिली अच्छे से भून जाएगा। तो ये देखिए, जब लगभग एक मिनट का टाइम लगेगा भुनने में, लहसुन भुन गया है तो हमने इसमें ये लाल मिर्ची का जो पेस्ट तैयार किया हुआ था वो डाल देंगे। ये देखिए, अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में ही रखना है और इसे लगभग एक मिनट तक पका लीजिए। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। अभी ये चटनी जो है वो बहुत ज़्यादा थिक है तो थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसे पतला करेंगे और पकाएंगे। ये देखिए, लगभग चार से पाँच चम्मच मैंने इसमें पानी डाला हुआ है। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर देना है। बॉयल आ गया है और इस तरह से मैंने इसे आधा मिनट तक लगभग पकाया हुआ है। आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। तो जो चटनी है उससे ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब इस स्टेज में हम डाल देंगे इसमें दही। तो ये दो बड़े चम्मच दही है, दही काफ़ी खट्टा है, तभी इस चटनी में क्या होगा कि अच्छी सी खटास आएगी। ये देखिए, दही डाल के हमें अच्छे से मिक्स करना है और दही डालने के बाद फ्लेम को लो कर देना है और कंटिन्यूअस चलाते रहना है। तो कंटिन्यू चलाते हुए इसे तब तक पकाना है जब तक कि इसमें बॉयल ना आ जाए। आप देख सकते हैं कि चटनी में अच्छा सा बॉयल आ गया है। तो अब हम लास्ट में इसमें डालेंगे नमक। मैंने इसमें आधा छोटी चम्मच नमक डाला हुआ है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। बस थोड़ी देर इसे पका लीजिए और आप देखेंगे कि चटनी एकदम बनके तैयार है। ये देखिए, ऑयल भी अलग होने लगा है और इसकी थिकनेस भी बिल्कुल परफेक्ट है। मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया हुआ है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी तीखी चटपटी लहसुन की चटनी बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे खाने के साथ सर्व कर सकते हैं या आप चाहें तो इसे रोटी, पूरी पराठे के साथ ऐसे ही लगा के खा सकते हैं। आपको बहुत पसंद आएगी। recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।